हरे कृष्णा। शास्त्र हमें बताते हैं कि एकादशी का पारण उचित समय पर नहीं करने से द्वादशी के दिन दोबारा पूरा व्रत रखना पड़ता है और त्रयोदशी पर ही उससे पूर्ण कर पारण कर सकते हैं। जब कोई व्यक्ति एकादशी व्रत का पालन करता है तो उसे एकादशी के पारण का भी निष्ठावान होकर पालन करना चाहिए, वरना एकादशी व्रत का फल उसे नहीं मिलता। द्वादशी के दिन प्रातः उठकर स्नान आदि करके अपना उपवास श्री हरि के चरणों में अर्पित कर देना चाहिए। उसके बाद भगवान की मंगल आरती कर तुलसी मैया को जल प्रदान करना चाहिए तथा उनकी पूजा अर्चना करनी चाहिए। उसके बाद आप तुलसी देवी के पौधे के सामने बैठकर निश्चित संख्या के हरे कृष्ण महामंत्र का माला पर जप कर लीजिए। इन सभी सेवाओं के पश्चात अपनी क्षमता अनुसार भगवान को स्वादिष्ट भोग अर्पण कीजिए। भगवान के भोग को बनाते वक्त भगवान की कथा का श्रवण अवश्य करना चाहिए, या फिर आप भगवान के नाम का कीर्तन भी जरूर श्रवण कर सकते हैं। एक बात ध्यान रहे कि ये सभी सेवाएं पारण समय के अंतर्गत ही समाप्त हो जानी चाहिए, ताकि आप पारण के दौरान प्रसाद ग्रहण करके अपना व्रत खोल पाएं। क्योंकि पारण का समय हर क्षेत्र के लिए अलग-अलग होता है, इसलिए कोशिश कीजिएगा कि आप अपने नज़दीकी इस्कॉन के मंदिर से पारण का सटीक समय जान पाएं। पारण उचित समय पर संपूर्ण करने के लिए हम अलार्म भी सेट कर सकते हैं, या फिर आजकल मोबाइल फ़ोन पर भी बहुत सारे रिमाइंडर ऐप्स की सुविधा उपलब्ध है, जिससे हम अपने आप को सही समय पे पारण करने के बारे में याद दिलाने के लिए प्रयोग में ला सकते हैं। एकादशी पारण का अर्थ होता है द्वादशी के दिन यानी एकादशी के अगले दिन कुछ नियमों का पालन करते हुए एकादशी व्रत को पूर्ण करना। जितना महत्वपूर्ण एकादशी व्रत का पालन करना होता है, उतना ही जरूरी है उसका निर्धारित समय पर पारण करना। आप सभी को भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष के पार्श्व एकादशी की खूब खूब शुभकामनाएं। धन्यवाद। हरे कृष्णा।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए Hare Krishna टेलीविजन और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.